जै शीकृष्णा कैसे आप सब लोग हम आप सभी लोगों के लिए इश्वर से प्राथना करते हैं कि आप सभी लोग बहुत स्वस्त रहें मस्त रहें और आप अपनी लाइफ में आगे पढ़ें अपने करियर में आप धेर सारी सकसे सांसल करें आप जो भी पाना चाहते हैं जो पॉजिटीव है आपके लिए वो सब कुछ माभगवती इश्वर आपको जरूर दें डियर आपका बहुत-बहुत स्वागत है आपके चैनल स्प्रिचुल लव डबल डबल बन में आज हम फिर से आपके लिए गाड काइटेंस लेकर आए हैं आज हम आपके लिए इश् संदेश लेकर आए हैं तो आपको क्या करना है लंबी सी गहरी सीच सांसे लेनी है और ऐसे इन्हेल एक्जेल इन्हेल एक्जेल तीन बार लंबी गहरी सांसे लेनी है चान्त मन के साथ एक आप्शन चूस करना है इश्वर का नाम लेकर एक आप्शन चूस करना है अब दिख आप चाहें तो जो image दिख रहे हैं आपको आप इसे चूस कर सकते हैं और अगर आप image चूस करने में confused होते हैं तो यहाँ पर repeated numbers भी हमने देए हैं आप numbers के थुरू भी एक pile चूस कर सकते हैं उसके बाद reading देखिए कि इश्वर आपके spirit guider आप जिन्हें बहुत जादा मानते हैं वो हमारे थुरू आपको क्या समझाना चाहते हैं वो हमारे द्वारा आपको कौन सा थंदेश देना चाहते हैं कौन सा message देना चाहते हैं ठीक है तो वीडियो बिलकुल skip नहीं करने हैं क्योंकि spiritual topic है और पूरी reading देखनी है ठीक है आई होप कि आपने pile चूस कर लिया होगा चलिए अब आप अपनी reading देखिए ठीक है जैशी कृष्णा option number one कैसे हैं आप I hope आप बहुत त्वस्त होंगे मस्त होंगे और आप अपनी life में आगे बढ़ रहे होंगे dear आपका बहुत-बहुत स्वागत है आपके channel spiritual love 1111 में dear आपके लिए इश्वर का क्या संदेश है इश्वर आपको क्या बताना चाहते हैं कौन सा राष्टा दिखाना चाहते हैं एक बात समझ लीजिए अगर ये वीडियो आपको suggest हुआ है अगर आप इस वीडियो तक आए हैं तो ये जानिए कि आप अपने मन से आपको लाया गया है कहीं नगए इश्वर चाहते थे कि आप इस वीडियो को देखें क्योंकि इस वीडियो में आपको आपके समस्याओं का समधान मिलने वाला है सबसे पहले हम इधर साइन और एलेमेंट्स की बात कर लेते हैं देखें इधर जो बहुत स्ट्रॉंग साइन है वो है कैंसर स्कॉर्पियो पाइसियस आपकी राशी कर्प हो सकती है व्रिश्चक हो सकती है और मेन हो सकती है ठीक है और देखें इधर जो दूसरा साइन है वो है एडिस लियो सजिटेरियस मेस सिंग धनु राशी ये भी आपका साइन हो सकता है आपकी राशी हो सकती है इधर देखे जेमिनाई लिप्रे एक्वेरियस मिथुन तुला कुम्ब राशी बहुत कम है ठीक है और टौरस वर्गो कैप्रिकॉन ये साइन भी आपकर बहुत कम है अब देखें किसी महिने की नौ तारीक को आपका जन्मुआ होगा चार तारीक को दो तारीक को 16 तारिक को और 3 तारिक को एक तारिक को आपका जन हुआ होगा 10 तारिक को इदर जो आपका बर्थ मन्त है वो हम देख रहे हैं अक्टूबर, फर्वरी, जून, अप्रेल, मार्च, जन्वरी, मई, कुछ लोगों के बर्थ मन्त निकल कर आए हैं जो कि हमने बता दिया आपके नेम के इनिशिल की बात कर लेते हैं C, R, U, S, P, D, O, Q क्यों बहुत ज़्यादा आता है Q, Q से आपका नाम हो सकता है F, M, E, ठीक है तो ये कुछ इनिशिल्स हैं आपके नाम का पहला ख़यर इसमें से कुछ हो सकता है अब हम बताते हैं कि currently आपकी लाइफ में क्या चल रहा है जिसको देखते हुए इश्वर आपको शंदेज देना चाहते हैं जिसको देखते हुए इश्वर ने आपके लिए हमारे थुरू हमारे द्वारा शंदेज भेजा है कोई आपके अनकंडिशनल लव को ठुकड़ा रहा है हाँ आप किसी चीज की न्यू बिगनिंग करने के बारे में सोच रहे है आप किसी को बहुत समय से मैनिफेस्ट कर रहे है हाँ आप मैंसे कुछ लोगों का सेपरेशन हो गया है बात चीत नहीं हो रही है जैसे कि किसी ने आपके दिल को बुरी तरह से तोड़ दिया है सबकुश चीख चल रहा था जो भी हुआ सडलली हुआ जैसे कि किसी रिष्टे का अंत हो गया है कोई था ऐसा जिसने आपके प्रेम को समझा नहीं आपके प्यार को समझा नहीं आपकी हर बात को वो गलत सेंस में लेता रहा आपकी हर बात को वो एक गलत नजरिये से देखता रहा यहांपर misunderstanding बहुत जादा create हुई है समझे हैं इनके साथ आपका connection बहुत strong है आप महसूस करते हैं आपको लगता है कि शायद उनकी तरफ से ऐसा कुछ नहीं है जितना strong connection आप feel करते हैं कि like past life connection है जितना जुकाव आप इनके लिए महसूस करते हैं आपको लगता है कि इन्हें कोई फर्खी नहीं बढ़ता आपको लगता है कि क्या कभी इन्होंने प्यार नहीं किया क्या इनके दिल में एहसास नहीं है जजबात नहीं है फीलिंग्स नहीं है इधर देखिये कुछ लोगों के लिए हमें intercast issue, religion issue समझ रहे हैं बहुत strong निज़र आ रहा है आप में से कुछ लोग ऐसे हैं जो अपना future spouse टूड रहे हैं आप single है हो सकता है कि कुछ लोगों के लिए कि आप married हो लेकिन आपका डिवोस हो गया हो आपके husband wife से आप single mom हो, single dad हो और आप life में बहुत अकेला पर महसूस करते हैं जैसे कि कोई नहीं आपको समझने वाला कोई नहीं है जो आपका साथ दे हर कोई मतलब के लिए आपसे रिष्टे रपता है मतलब के लिए रिष्टे बनाता है तो इन चीज़ों को लेकर आप काफी परिशान है तो आप पिशवर से बोलते हैं कि क्या कोई मेरे लिए बनाने है क्या मेरे जिंदगी में खुशियां लिखी नहीं है आपने life में बहुत struggle किया है आपने life में बहुत मैनत किया है अब नतीज़ा इसका ये निकला कि आप यहाँ पर दे कि वाटर साइन हमने पहले बताया था कि बहुत स्ट्रॉंग है अधिर वाटर साइन तो कहीं नहीं आप बहुत कैरिंग बहुत मदर्ली टाइप हैं और इस नेचर का बहुत मिस्यूज हुआ है लोगों ने बहुत इस्तमाल किया है जैसे कि आपकी भाबनाओं के साथ खिलवार किया लोगों ने और आप हर किसी को बहुत अच्छा समझ लेते थे हर किसी पर ब्लाइंड ली ट्रस्ट कर लेते थे आपको लगता था कि दुनिया मेरे जैसी तो है आपने कभी शक भरी नजरों से देखा ही नहीं यहां पर किसी के जजबातों की किसी के एहसासों की किसी को कोई कदर नहीं होती लोग सिर्फ मतलब के लिए रिष्टे बनाते हैं चाहे उनका मतलब शरीर से हो या फिर पैसो से हो तो ना दीरे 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 आपकी जो पूरजा है, जैसे के सुद्धा है, जो आपका नेचर जो इस बढ़ी से करने के बारे में आपके साथ पार्टनर्शिप में बिजनस करने के बारे में सोच रहे हैं तो कुछ लोग ऐसे हैं जो किसी के साथ बहुत completion महसूस करते हैं जैसे कि हाल फिलाल आपके life में कोई आया है और वो आपको बहुत अच्छा लगता है और आपको लगता है कि इनके आने से जैसे आपके जिन्दगी में एक completion आगया हो जैसे कि बहुत सुकूर महसूस करते हैं आप उनसे बात करके उनसे मिल कर हर तरह से आपको लगता है कि आपके life इनके साथ complete हो रही है आपको लगता है कि जैसे जिन्दकी से अब कोई शिकायत ही नहीं रही बस ये मिल जाएं अगर ये मिल जाएंगे तो जिन्दकी बहुत खुशनमा हो जाएगी तो बहुत सारे लोगों की ऐसी समस्याएं हैं किसी का करियर को लेकर तो किसी की जो प्रॉब्रम है वो लव लाइफ को लेकर है कोई उनके प्यार को नहीं समझ रहा है है ना तो डियर अब इश्वर आपसे क्या कहना चाहते हैं इश्वर का क्या संदेश है आप ये सुन लीजिए इश्वर आपसे कहना चाहते हैं कि मेरे प्यारे बच्चे क्यों नहीं करते कि मैं हमेशा आपके साथ हूं हर परिस्थिती में हर इस्थिती में आपके साथ हूं आप कभी अकेले नहीं होते मैं हर वक्त किसी न किसी रूप में साय की तरह आपके साथ रहता हूं लेकिन अब आप मुझे महसूस नहीं कर पाते आप मुझे पहचान नहीं पाते इसमें किसकी गलती है बताईए इसमें आपकी गलती है ना तो डियर आप कभी भी अकेले नहीं होते आप लोगों की तरह मत बनिये कि आपने वो सब करना शुरू कर दिया जिसके लिए आप बने ही नहीं है आप लोगों की तरह मत बनिये वरना लोगों में आप में कोई फर्क नहीं रह जाएगा इश्वर चाहते हैं कि आप जैसे थे आप वैसे ही रहिए बस आप अपने अंदर इतना सा परिवर्तन लाईए कि आप किसी की बातों में बताईए और अपनी इंट्यूशन का इस्तमाल करिये इश्वर आप से कहना चाहते हैं कि आप वैसे बहुत सरे लोगों की लाइफ में कोई सडनली आने वाला है आपको सडनली किसी से प्यार होने वाला है आपका कोई manifestation है बहुत समय से हम ऐसे लगता है कि कम से कम आप उसे कई सालों से manifest कर रहे हैं आपकी कोई इक्षा सडनली पूरी होने वाली है जैसे कि कोई होप नहीं है कोई उम्मीद नहीं है और आपकी वो इक्षा पूरी होने वाली है अभी जो इक्षा है यह प्यार को लेकर है जैसे कि अगर आपका कोई crush है वो आपको इग्नॉर कर रहा है ठीक है त आपको ignore कर रहे हैं तो suddenly यह होगा कि उन्हें आपके प्यार का एहसास होगा और वो आपको commitment दे सकते हैं आप मैंसे बहुत सारे लोगों को सपने में love leaf दिखाई पड़ी होगी मैं जिसे कि people का पत्ता होता है ना ऐसा एक पत्ता आपको दिखाई पड़ेगा सपने में और नहीं दिखा है तो दिखने वाला है आपने ध्यान नहीं दिया हो शायद यह इस कप्ड़ तीक है आपको शाहिन दे रहा है कि आपकी life में कोई suddenly आने वाला है आपको suddenly किसी से प्यार होने वाला है आप suddenly किसी के प्यार में पढ़ने वाले हैं समझ रहे हैं आपकी जिन्दगी की new beginning होने वाली है ये इश्वर आपसे कहना चाहते हैं एक बात हमेशा याद रखिए आपको लोगों ने तोड़ने की बहुत कोशिश की है आपकी जिन्दगी को खत्म करने की कोशिश की है लेकिन आपको पता है जिसका रखवाला उपर वाला होता है उसका कोई कुछ नहीं विगार सकता कहते न जाको राखे साईया मार सके न कोई बाल नबाका कर सके जो जग वैरी होए तो इश्वर आपसे कहना चाहते है कि जब तक वो आपके साथ है तब तक लोग आपका कुछ नहीं विगार सकते वो कोशिशे बहुत करेंगे लेकिन हम उन्हें नाकाम्याब करेंगे अब हमेशा सोचते हैं न कि मुझे कोई प्यार करने वाला नहीं है मुझे कोई समझने वाला नहीं है आप बहुत गलत सोचते हैं क्योंकि इश्वर हमेशा आपके साथ होते हैं और आप उन्हें महसूस नहीं कर पाते हैं आप उन्हें महसूस नहीं कर पाते हैं इश्वर आपसे कहना चाहते हैं कि आप जो ये डिप्रेक्शन और एंग्जाइटी के स्थिती बना रहे ना अपनी ये मत बनाईए ये मत बनाईए क्योंकि इससे आगे चलकर आपको बहुत ज़्यादा दिक्कत होगी आप कहेंगे कि आप बना नहीं रहें चीजे अपने आप होनी है खुद बखुद होनी है तो उसके लिए इश्वर आपसे कहना चाहते हैं कि आपको अपनी एनरजी को बैलेंस करना होगा हाँ दुनिया से लड़ते लड़ते लोग कभी कभी स्ट्रॉंग हो जाते हैं लेकिन कभी कभी कुछ लोग बहुत गमजोर पड़ जाते हैं उन्हें लगता है कि अब और हिम दुनिया से लड़ने की अब और हिम्मत नहीं है लोगों का सामना करने की तो देखिए इश्वर चाहते हैं कि आप मेडिटेशन करें आप विपश्चना मेडिटेशन या फिर आना पान सती मेडिटेशन कर सकते हैं इससे आपकी एनरजी बैलेंस हो जाएंगी जिससे आपक से कुछ नहीं होगा आप कुछ नहीं कर पाएंगे क्योंकि ना आपका प्यार आपका साथ देता है ना आपका परिवार आपका साथ देता है और हर तरफ से आपको नेकेटिव रिजल्ट मिलता है तो इश्वर आपसे कहना चाहते हैं अब ऐसा नहीं होगा अब ऐसा नहीं ह होगा आप हिम्मत करके उठिए मेडिटेशन करना स्चुरू करिए आप बहुत जल्द पाएंगे कि आपके जिंदगी में बहुत बड़ा चेंज हो रहा है समझ रहे हैं कुछ बहुत बड़ा फूट फुल डिजल्ट आपको मिलने वाला है किसी चीज में हो सकता है कि आपके में सबकुछ बैलेंस हो जाए अभी आप मेडिटेशन की पावर को जानते नहीं है आपको अभी हाल फिलाल में एक तो दिन में बेल कफल होता है ना बेल जो शीव जी को चरता है महादेव को चरता है आपको सबनली कहीं पर बेल दिखाई पड़ेगा समझ रहे हैं कहीं किस उसके थ्रू इश्वर आपको एक साइन देना चाहते हैं कि आपको जो हेल्थ इशूस हो रहे हैं उसमें अपसुधार होने वाला है और अगर आप नहीं चाहेंगे तो इश्वर भी कुछ नहीं कर सकते हैं अब मान लीजिए आप अपने अंदर से हार मान चुके हैं और सब्सक्ति एशूस हो रहे हैं लेकिन आपको ओँर्धिंग करनी बंद करनी पड़ेगी ओवर्धिंग की वजे से ही जाततर बीमारियां आपको परिशान करती हैं अगर इनसान अंदर से स्ट्रॉंग हो और बाहर से उसे बीमारी परलग भी जाएं ना तो भी वो इन बीमार कि जिन्दगी में कैसी भी परिस्थिती आ जाए आपको अपना आत्म विश्वास नहीं हारना है अगर आप चाहेंगे आप positive सोचेंगे आप daily meditation करेंगे तो आप अपनी life में वो सब कुछ पालेंगे जिसके आप हकदार हैं जो आप deserve करते हैं लेकिन अगर आप नहीं चाहेंग एक दिन आपका भाग यह बन चाहता है क्योंकि आप future के लिए उसे manifest कर रहे होते हैं ठीक है जिन्दगी में हमेशा सुख ही सुख नहीं रहता है दुख भी आता है सुख भी आता है इश्वर फिर से आपको बार-बार यहीं समझाना चाहरे हैं कि दुख सुख दोनों आएं मुन्ना समयमान आने वाला है जी हां सड़नली आपको यह good news सुनने के लिए मिल सकती है कि या तो आप या फिर आपकी family में किसी को baby conceive हो गया है किसी के आने की खुश खबरी आपको मिलने वाली है और देखिए अगर आप अपना मकान खरीरना चाहते हैं इश्वर आपसे कहन हैं within three months आपकी विश्व पूरी करने वाले हैं और आप एक बहुत अच्छी जिन्दगी जीने वाले हैं अगर आप कहीं shift करना चाहते हैं तो हमने बताया कि suddenly आपकी कोई बहुत बड़ी विश्व बहुत पुरानी विश्व पूरी होने वाली है जिसे शायद आप एक साल से manifest करने हैं आपकी वो wish इश्वर पूरी करने वाले हैं आपकी life में new beginning होने के full chance हैं और आपकी life में वो आने वाला है जिसके लिए आप बने हैं जो आपके लिए बना है जो आपको ठुकरा रहा है जो आपको छोड़कर जा रहा है उसके पीछे मत भागे अपनी self respect उसके इसे इश्वर चाहते हैं कि आप अपनी इज़त करें अगर आप अपनी इज़त करेंगे तो दुनिया भी आपके इज़त करेगी अगर आप ही अपनी इज़त नहीं करते हैं अगर आप ही अपनी वैल्यूरी समझते हैं अगर आप ही self love नहीं करते हैं आप ही खुद से प्र जन्तूं की मदद करिए, क्योंकि जब आप उनकी मदद करते हैं, आप उने भोजन देते हैं, पानी देते हैं, तो उनके आशिरवात से आपके जीवन में जो भी नकरात्मा कूर जाये होती हैं, जो आपके जिंदगी की ग्रोथ को रोग कर बैठी होती हैं, आपके प्रेम, आ आप से कहना चाहते हैं कि आप भूंखे बसो पक्षियों को भोजन देना शुरू कर दीजिए आप देखेंगे कि कितना बड़ा मेरेकल हुआ आपकी जिन्दगी में और दिखी एक बात और आप मेंसे बहुत सारे लोगों की लाइफ में आपके फ्यूजर स्पाउस आने वाल चाहते हैं उन्हें कोई सुयोग बयद करना यह मिल रहा है उनके लिए तो उनसे इश्वर कहना चाहते हैं आप परिशान मत हमये बहुत जल्द आपको एक अच्छा रिष्टा मिलने वाला है आपके बच्चों के लिए अगर आप अपने बच्चों के लिए परिशान हो रहे हैं तो और आपको बहुत पावर मिलने वाली है कहीं न कहीं इश्वर की ब्लेसिंग माभगवती का आशिरवाद इस तरह आपको मिलेगा कि इसी हफ़ते के अंदर आपको कोई बहुत बड़ी opportunity मिलने वाली है जिससे आप महसूस करेंगे आप फील करेंगे कि हाँ अब मेरी जिन्दगी में सब कुछ बहतर हो रहा है समझ रहें तो इश्वर का आशिरवाद आपके साथ हमेशा है और हमेशा रहेगा इश्वर आपसे इतना ही कहना चा करने की जरत है अगर आप कोई business start करना चाहते हैं तो बिल्कुल निश्चिन्थ होकर आप start करिए अगर आप किसी के साथ कोई new beginning करना चाहते हैं तो निश्चिन्थ होकर start करिए उसमें आपको positive result मिलेगा ठीक है आई हूप आप समझ गया होंगे जैशी कृष्णा अपना ख् परवा करने हैं अपने खुशों की परवा करने हैं और अगर आप इस चैनल पर पहली बार हैं आपका मन कहता हो आपकी आत्मा कहती हो तो आप इस चैनल को लाइक करके शेयर करके सब्सक्राइब करके हमें motivate भी कर सकते हैं ठीक है जैशी कृष्णा option number 2 कैसे हैं आप I hope आप बहुत स्वस्थ होंगे मस्थ होंगे और आप अपनी life में आगे बढ़ रहे होंगे dear आपका बहुत-बहुत स्वागत है आपके चैनल spiritual love 111 मे इश्वर, angels, परमपिता परमेश्वर, universe, माभगवती, महादेव, Jesus, Allah, God आपको क्या बताना चाहते हैं क क्या समझना चाहते हैं उन्होंने हमारे त्वारा आपके लिए क्या संदेश भेजा है आपके लिए, आपके करियर के लिए, आपके रिष्दों के लिए हां रिष्टों में बहुत उल्जे हुए है ना आप तो वो क्या बताना चाहते हैं चलिए सबसे पहले साइन और एलिमेंट्स की बात कर लेते हैं एरीस, लियो, सजिटेरियस, मेस, सिंग, धनवराशी बहुत स्ट्रॉंग है जी हां उसके बाद है यहां पर कैंसर स्कॉर्पियो पाइसिस कर्क, वृष्चिप, मीन राशी उसके बाद है आपर टारस वर्गु कैप्रिकॉन वृष्चप, कन्या, मकर राशी जेमिना इनिप्रे एक्वेरियस भी है लेकिन बहुत कम है ठीक है तो यह यहां पर साइन और एलिमेंट्स है अब देखे आपके बर्त मंत की बात कर लेते हैं अक्टूबर जी हां अक्टूबर बहुत स्ट्रोंग है और सिप्तेम्बर जून मई जी हां मई मार्च अक्टूबर फिर से अक्टूबर बहुत स्ट्रोंग है अक्टोबर बहुत ही ज़दा user Jr. मेरी बहुत भी बहुत इस्टॉग है अगस्त भी बहुत इस्टॉग है बर्त डेट की बात करते हैं छे किसी भी महीने की छे नारी 29 तारीक को बहुत सारे लोगों का झेनल हुआ है दस तारीको एक तारीको और 28 तारीको तीन तारीको एकिस तारीको बारा तारीको तीस तारीको पांच चलिए अब हम नेम के इनिशल की बात कर लेते हैं यह आपके नेम का इनिशल है कुछ लोगों का हो सकता है कुछ लोगों का नहीं भी हो सकता है अब इश्वर आपसे क्या कहना चाहते हैं उसके लिए हमें आपके करेंट सिच्वेशन देखनी पड़ेगी तभी तो आप इस रीडिंग को खुद से जोड़ पाएंगे रिलेट कर पाएंगे कि यह रीडिंग आपके लिए ही बनी है जिम्मेदारियां बहुत जादा है जिन्दगी में रिस्पॉंस्बिलिटी बहुत जादा है परिवारिक लेकिन एप्रिशेट करने वाला कोई नहीं है गला काटके भी रख देंगे न तो समझने वाला कोई नहीं है आप पुरे परिवार को एक जुट समेट कर चल रहे हैं आप परिवार के लिए अपनी खुश्यों की बली चढ़ा रहे हैं आप हमेशा वो करते हैं जो आपके परिवार को पसंद हो ठीक है और वही पर आप अपनी खुश्यों का गला खोड़ देते हैं आप हमेशा यह सोचते हैं कि मेरे घरवालों को कैसा लगेगा आप गला भी काटके रख देना उनके लिए तो जैसे कि उन्हें इस बात का कभी ऐसास नहीं होता कि आप उनके लिए कितना कुछ कर रहे हैं उन्हें भी सोचना चाहिए उन्हें भी करना चाहिए तो हम यही देख रहे हैं कि आप बहुत सारे लोगों को एक साथ समाल रहे हैं बहुत सारी लोगों की जिम्मेदारी आप एक साथ उठा रहे हैं ऐसा हो सकता है कि आप जॉब करते हों या फिर आपका बिजनेस हो तो इतनी इंकम नहीं है जितने खर्च है आपके घर में फिर भी आप सबको खुश रखने के लिए बहुत कुछ करते हैं बहुत कुछ करते हैं लेकिन जैसे कि समझता कोई नहीं है एप्रिशेट कोई नहीं करता कि हाँ आप इतना कुछ करते हैं उसके बाद ही वो आपसे बहुत रूडली विहेव करते हैं फिर भी वो आपसे ऐसे बात करते हैं जैसे कि आपने उनके लिए किया ही क्या है तो इन चीजों की वज़े से कभी कभी आप बहुत ज़दा हर्ट हो जाते हैं और अपने बारे में सोचने लगते हैं लेकिन फिर आपका ध्यान अपने परिवार की तरफ चला जाता है कि नहीं कुछ भी करके मुझे अपनी फैमिली के बारे में सोचना है आप मैंसे बहुत तरह लोग ऐसे हैं जो अभी किसी से नाराज हैं और आप उनके कॉल या मैसेज का वेट कर रहे हैं उनके आने का इंतजार कर रहे हैं या तो किसी के आने का इंतजार कर रहे हैं या फिर किसी रिजल्ट का इंतजार कर रहे हैं किसी भी चीज़ का result आपको मिलने वाला हो या तो जैसे किसी की commitment का wait कर रहे है किसी की proposal का wait कर रहे है कहीं interview दिया हो तो उधर से क्या result होगा क्या response होगा उसका wait कर रहे है मतलब आप किसी चीज़ का बेसबरी से इंतजार कर रहे हैं और आपके अंदर जैसे कि थोड़ी धगधग चल रही है कि पता नहीं क्या होगा पता नहीं क्या होगा पता नहीं क्या होगा ऐसा और कुछ लोग ऐसे हैं जो किसी अंचाहे रिष्टे में फसे हुए हैं उससे निकलना चाहते हैं लेकिन निकल नहीं पा रहे हैं और उन्हें ऐसा लगता है कि पता नहीं मेरी जिन्दगी में कभी कुछ ठीक होगा की नहीं होगा, क्या मेरी जिन्दगी में यही सब कुछ लिखा हुआ है, देखे डियर, आपकी जिन्दगी में यह सब कुछ नहीं लिखा है, आपकी जिन्दगी में बहुत सारी खुशियां, बहुत सारा प्यार, बहुत सारा abundance लिखा हुआ है लेकिन थोड़ा वक्त लग रहा है आप में से बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो अभी किसी के धोके का शिकार हुए है कोई third party है आपके जिन्दगी में जो आपको खुश नहीं रहने दे रही है कोई third party कहीं तो है जो आपकी जिन्दगी को नर्क बनाने पर तुली हुई है समझ रहे हैं हो सकता है कि आपका कोई अपना ही हो हो सकता है कि कोई आपका अपना ही हो या फिर हमें ऐसा लगता है कि आप जिनसे प्यार करते हैं उनकी लाइफ में कोई और परसर आ गया है और आपका दिल बुरी तरह से टूटा है पर आप मूव ओन नहीं कर पा रहे हैं आपको लगता है कि शायद वो लोटा है शायद उसे मेरे प्यार का एहसास हो जाए चलिए हम बताते हैं कि इश्वर आपसे क्या कहना चाहते हैं सबसे पहले तो इश्वर आपसे कहना चाहते हैं कि अगर आपने कुछ खो दिया है आप किसी चीज़ का इंतजार कर रहे हैं ठीक है किसी भी चीच का अगर आप इंतजार कर रहे हैं किसी के प्रपोजल का, कमिट्मेंट का, लौट कराने का, किसी रिजल्ट का तो इश्वर आपसे कहना चाहते हैं कि परिशान मत होईे, व्याकूल मत होईे जो आपका है, जो आपके लिए बना है वो निश्चित ही सही समय पर आपको प्राप्त हो जाएगा डिवाइन टाइमिंग जिसे बोलते हैं, समझ रहे हैं अगर आपके करियर में आपको सक्षिस चाहिए आप बहुत एफर्ट लगा रहे हैं, बहुत मैनत कर रहे हैं और अभी डिवाइन टाइमिंग नहीं है, अभी वो चीजे आपके लिए सही नहीं है तो वो अभी आपको नहीं मिलेगी, आप कर्म करते रहे हैं कर्म करते रहे हैं कि कोई आपके यही कर्म आपका भाग्य बनेगी लेकिन इश्वर बस ये डिसाइड करते हैं कि कौन सी चीज किस समय पर देनी है इश्वर भी जानते हैं कि उनके बच्चे के लिए हम सब इश्वर के बच्चे न वो जानते हैं कि कौन सी चीज कौन सा इंसान आपको किस ताइम पर देना है तभी वो कह रहे हैं कि व्याकुल मत हो, ये कर्म करते रहे हैं, डिवाइन टाइमिंग पर वो चुज़े आपको ज़रूर मिल जाएंगी, जिनके लिए आप इतनी मेनद कर रहे हैं, जिने आप मैनिफेस्ट कर रहे हैं, आपके अंदर हिम्मत की साहस की आत्मी विश्वास की क कोई कमी नहीं है, बिल्कुल भी कमी नहीं है, इसी वज़े से इश्वर ये कह रहे हैं कि सही समय का इंतजार करें, और जिन लोकों को धोका मिला हैं, आपके परसन की तरफ से कोई थर्ट पार्टी आ गई है, मेल हो आप फिमेल हो, इश्वर कहना चाहते हैं, जो कुछ भी ह हुआ रहा आपकी जिन्दगी में, ये सब कुछ इश्वर की मर्जी से हुआ है, वो इंसान ठीक नहीं था आपके लिए, लेकिन आप जिद्द पे अड़े थे, कई लोकों ने आपको कई बार समझाने की कोशिश की होगी, एंजल्स ने किसी न किसी के द्वारा आपको समझ जाने की कोशिश की होगी, कि वो इंसान आपके लिए ठीक नहीं है, आप उसे छोड़ दो, उसके साथ लाइफ में आगे ना बढ़ो, आपके लिए नहीं बना है, पर आप जिद्द पे अड़े थे, पता है हम सब आकर्शन को, अटैच्मेंट को प्रेम समझ लेते हैं, और यह जो हुआ ना आपके साथ, यह बिल्कुल सही हुआ है, क्योंकि इसमें आपकी भलाई है, आगे चलकर आप और भी बुरी तरह से तूटने वाले थे, शुक्र मनाईए कि आप बच गए, इतने में ही बच गए, तो इश्वर यह कहरा चाहते हैं, हिम्मत करके लाइफ में आगे बढ़िए, move on करिए, समझ रहे हैं, आपका golden future, bright future आपका इंतजार कर रहा है, जिन्दगी में सिर्फ प्यार ही नहीं करना है, और भी बहुत कुछ करने आए हैं हम, प्यार करना है सिर्फ एक इनसान से नहीं, वो अनन्त प्रेम करना है, पस उपक्षियों से, जीवज हैं, उन सब से प्रेम करना है, लेकिन ऐसा प्रेम नहीं, जिस प्रेम के लिए आप रो रहे हैं, प्रेम एक ही होता है, पर उसके भाव अलग-अलग होते हैं, तो आपको अब से जो प्रेम करना है न, वो बिना attachment वाला प्रेम करना है, मोनी होना चाहिए, प्रेम होना करिए help करिए दया दिखाईए है ना लेकिन इस तरह कर नहीं कि आप अपने खुश्यों की चाफ ही किसी की पॉकेट में डाल दें कि अब आप इनके बिना जी नहीं सकते इनके बिना खुश नहीं रह सकते इनके बिना आप तूट जाएंगे, मर जाएंगे, बिघर जाएंगे ये बिल्कुल भी होना नहीं चाहिए ये तो बिल्कुल ऐसा हुआ कि इश्वर ने आपको धर्ती पर भीजा था अपने काम के लिए और उनका बच्चा यहाँ पर बेकार के लोगों फस क्या हाँ? फिर क्या होगा? तो इस वज़े से ये जो भी हुआ ये जो भी हुआ इश्वर की मर्जी से हुआ है कही न कहीं एंटर्स की बहुत बड़ी प्लैनिंग थी और अगर ये नहीं होता तो आप जिंदगी में सबक नहीं सीखते सबक बहुत बार सिखाया है लोगों ने आपको लेकिन फिर भी आप बार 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 उन्ही गलतियों को रिपीट कर रहे थे और फिर आप कहते हैं कि मेरे साथ ऐसा क्यों होता है जब तक आप वही गलतियों बार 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 रिपीट करते रहेंगे तब तक बार बार आपके साथ ये सब कुछ होता रहेगा लिख कर रख लीजिए क्या समझें? होता रहेगा तो अगर आप चाहते हैं कि ये दुबारा ना हो तो आपको समझदारी दिखाने पड़ेगी आपको अंडरस्टैनिंग दिखाने पड़ेगी और लाइफ में साहस के साथ हिम्मत के साथ आगे बढ़ना होगा दिखाना होगा लोगों को उन लोगों को जो आपको कमजोर समझते हैं जो आपको कमजोर समogh देंगा हैं, जो समझते हैं आप किसी काम के ने आप ना पारा हैं, दिखा दीजिए उन्हें कि आप बहुत कुछ हैं। होते हैं सामने वाला तो आपको छोड़कर चला गया वो किसी और के साथ मस्त है मगर है लेकिन हम उसके लिए रो रहे हैं आसू बहा रहे हैं उसने यह कर दिया हां मानते हैं कुछ दिन तकलीफ होती है लेकिन फिर अपने अंदर जुरून लाईए अपने आपको बदल कर रख प्रेम ना जबरदस्ती नहीं होता प्रेम कोई भीग नहीं है कि दे दो दे दो हम बिखारी हैं आपने एक एश्पर्या राय का एक डायलोग सुना था एदिले मुश्किल मूवी में कि मैं किसी की जरुत नहीं ख्वाहिच बनना चाहती हूं जरुत मत बनिये ख्वाहिच ब और देखी इश्वर ये बोलना चाहते हैं कि आप मैंसे बहुत सारे लोग हैं जो बोल बोल कर ठक गए जैसे कि आपके परिवार में आप दुखी रहते हैं कि लोग आपको समझते नहीं हैं आप जो बोलते हैं वो उन्हें समझ में नहीं आता हो सकता है कि आप अपने बच्च जाये ना, तो फिर मौन हो जाना चाहिए, आपको पताए ना हजार सब्दों से ज़ादा powerful मौन होता है, silence होता है, silence की power को समझे, मौन की भासा सीखे, हजार सब्दों से ज़ादा वह कार कर होता है जब बोल बोल कर कुछ ना हो ना तो चुप हो जाना चाहिए और आप देखेंगे एक मेरा कल हो जाएगा जो बोल-बोल करनी होता ना वो ना बोल कर हो जाता है तो अब तक आपने उन्हें समझाया, बोला ये ना करो, वो ना करो, ये सही ने वो सही ने, आप चुप हो जाएगे और फिर आप चमतकार देखिए फिर चमतकार आप देखेंगे कि वाग गई ये तो मेरा कल हो गया अब एक बात इश्वर आपसे कहना चाहते हैं कि आपके आज पास काफी नेगेटिव लोग हैं टॉक्सिक लोग हैं तो उसके लिए आप आप एक काम क्या करिए जैसे कि आप जो धूब बत्ती अगर बत्ती लगाते हैं अगर आप तिलक लगाते हूं तो अगर आप मत्थे पे नहीं तो वो जो राख होती है उसे आप अपने हाट चक्रा के पास लगा लिया करिए हाट चक्रा के पास या अपने थ्रोट चक्रा के पास थोड़ी सी जैसे हम तिलक लगाते ना गले के गले पे तो आप उस राख को लगा लिया करिए अपने ठीक है इतना क्या करिए से वो आपको प्रोटेक्ट करेंगे कहीं न कहीं उनकी ब्लेसिंग उस उदी के साथ जुड़ी रहेगी और वो धर्म अलग है वो इश्वर बड़े हैं वो राम जी छोटे हैं जीसस बड़े हैं कृष्ण जादा बड़े हैं दुर्गा माता छोटी हैं कोई छोटा कोई बड़ा नहीं होता सब एक ही हैं कोई धर्म छोटा नहीं होता कोई धर्म बड़ा नहीं होता समझ रहे हैं धर्म व तो सभी धर्मों का जो संदेश है ना, वो प्रत्वी पर प्रेम फैलाना है, प्रेम का विस्तार करना है, ना कि घ्रणा का, इर्शिया का, छल कपट का, हिंसा का, तो आप इन चीजों में ना पड़े, आप इन चीजों में ना पड़े, कि मैं ये करू, मैं इनको पूजू, उनको पूजू, इनको पकड़ू, उनको छोड़ू, हम देखते हैं, आप मेंसे बहुत सारे लोग, बहुत ज़्यदा भटके हुए हैं, किसी ने कह दिया, कि पार्टनर को पाने के लिए ग्रीन तारा मं की चैंटिंग करो, फिर किसी ने कहा, क्लेम की चैंटिंग करो, कृष्णाय नमा की चैंटिंग करो, लक्ष्मी की चैंटिंग करो, इनकी चैंटिंग करो, मत्तकि ब्रहमित कर देना, ये करो वो करो, किसी भी काम को लग कर आप करते नहीं हैं, क्योंकि आपकी आस्था ही नह अगर किसी भी कोई भी मंत्र छोटा बड़ा नहीं होता, जिस भी मंत्र में आपकी अगाद श्रद्धा है, वही आपके लिए पावर्फुल टेक्निक बन जाएगा, समझ रहे हैं, वही आपके लिए ब्रह्मास्त्र की तरह काम करेगा, बस उसमें किसी भी मंत्र में कोई शक् डालती है, आपकी श्रद्धा उसमें शक्ति देती है, आपकी श्रद्धा उसे पावर्फुल बनाती है, एक छोटा से एक्जामपल, जो लोग मुस्लिम धर्म से होते हैं, ठीक है, किसी और धर्म से, अगर हम उनसे कहें कि भाई तुम गायतरी का जाप करो, और वो बिना, म बारे में, वो दुर्गा के बारे में कुछ खास डीपली नहीं जानते, उनकी श्रद्धा नहीं है, और वो उसकी चैंटिंग कर रहे है, तो उनकी जिंदगी में कुछ फर्क नहीं पड़ने वाला, और हमसे कहा जाए, कि तुम अल्ला हुअकबर करो, तो जब तक हम उनसे अटैच नहीं होंगे, जब तक हम उनमें डीपली कनेक्ट नहीं होंगे उनसे, तब तक कोई भी मंत्र हमारी लाइफ में कुछ परिवर्तन नहीं कर पाता, श्रद्धा में ही शक्ती होती है, बिना श्रद्धा के आप कुछ भी तोते की तरह रटते रहेंगे ना, तो उस र पूरे नहीं, आप बस बोल रहे हैं, तो आपके जब करने का कोई फाइदा नहीं है, अगर आप दीप लेवर पर महसूस करके एक एक शब्द बोलते हैं, तो उसमें जान आ जाती है, उसमें श्रद्धा आ जाती है, उसकी श्रद्धा से उसकी पावर बढ़ जाती है, तो यही परिश्वर आप से कहना चाहते हैं कि सभी धर्म एक हैं, सभी प्रेम सिखाते हैं, उनके बस रूप अलग अलग हैं, उन्होंने वो एक ही है, लेकिन वो अलग अलग रूपों में हर धर्म में पूजा जा रहा है। किसी धर्म में उन्होंने कुछ सिखाया, वो सब समय के हिसाब से हुआ था, बुद्ध जिस टाइम पर आए, उस टाइम का समय कुछ और था, जीसद जिस टाइम पर आए, उस टाइम पर समय कुछ और था, जिन्होंने हमें जो भी उपदेश दिये वो समय के हिसाब से दिये हैं तो कोई गलत नहीं है सब अपने आप में सही है जो उस टमय की परिस्थिती थी जो situation थी उस हिसाब से उन लोगों ने हमें समझाया अब उस टाइम को हम इस टाइम पर चलाएंगे तो कहां चलेगा वो जो समय था उस समय जो लोग थे वो और थे वो जो परिस्थिती में उन्होंने जो बोला वो चीज अलग थी पर अब समय अलग है तो आप भी थुड़ा समय के हिसाब्स चलिए और इश्वर आपके हृदय में बैठे हुए है अपनी बुद्धी का विकास करिए अपना अध्यात्मिक विकास करिए अपनी अंतर आत्मा की आवाज सुनिए वो भी आपको सही रास्ता दिखाएगी इस तरह से हिंदू मुश्लिम सिख इसाई ये धर्म वो धर्म ये देवी वो देवता इस कटरता में अपने जिन्दगी नर्ख मत करिए कल को आप मर के चले जाएंगे कोई नहीं पूछेगा आप नर्ख गए हैं कि जहन्नूम गए हैं कोई नहीं पूछने वाला आपको पता है जो अध्यात्मिक होते हैं न वो अनंत हो जाते हैं फिर वो सीमितनी होते किसी धर्म में, किसी जाती में, किसी देश में, किसी राज्य में, उनका प्रेम अनन्थ हो जाता है, उन्हें कंड कंड में सिर्फ वही नजर आता है, यहां पर बहुत सारे लोगों की यह एनरजी हम देख रहे हैं, कि आप में से बहुत सारे लोग इसी पर जबड़ा करते रहते हैं कि वो छोटे वो बड़े और किसी एक मंत्र को आप शकते नहीं बहुत समय तक बदल देते हैं चार दिन बाद बदल देते फिर कहांगे वर्क नहीं करता क्या है तो आपको अपने अंदर बदलाव लाने की जरत है, सुधार करने की जरत है, और अपने गुसे पर कंट्रोल करने की जरत है, समझ रहे हैं, अगर आप कहीं जाना चाहते हैं, कोई एक्षन लेना चाहते हैं, तो आप चले जाएए, आप एक्षन ले लीजिए, उसमें आपकी जीत होगी, अगर आपका कोट में कोई case चल रहा है, और आपको लगता है कि victory किसकी होगी, यह case कैसा भी हो सकता है, कोई जमेनी विवाद हो सकता है, आपका कोई कैसा भी case हो सकता है, तो इश्वर आपसे कहना है कि आपको उसमें positive result देखने के लिए मिलेगा, आपके रिष्टों में आपको काफी balance देखने के लिए मिलेगा जैसे कि अगर husband wife में काफी मनमुटाफ चल रहा है तो इश्वर आपसे कहना चाहते हैं कि एक harmony देखने के लिए मिलेगी समझ रहे हैं को आपके प्यार में success मिलेगी समझ रहे हैं आपकी family में जिसे कि आप लेगी और अच्छी bonding होगी आप लोग कहीं घूमने जा सकते हैं आप मेंसे बहुत सरे लोग लाइक किसी भी पार्टी में जा सकते हैं सब लोग आप मेंसे बहुत सरे लोगों की शादी पक्की होने वाली है और जितने लोग twin soul journey में हैं उनकी energy balance होने वाली है अगर आप किस प्रोजेक्ट पे काम कर रहे थे समझ रहे हैं और उसका positive response चाहते थे तो उसका positive response आपको मिलने वाला है और इधर भी pile number 1 में भी था pile number 2 में भी था कि आप मेंसे बहुत सरे लोग ऐसे हैं जो baby conceive करने वाले हैं जी हाँ इश्वर का शंदेश यही है कि आपके घर में कोई नन्हा मुन्ना सा महमान आने वाला है हो सके तो daily गाई को रोटी खिलाएं कुद्टे को रोटी खिलाएं पहली रोटी गाई की और आखरी रोटी कुद्टे की हमेशा रखा करिया है इससे हम बोले यह नहीं आप एक दिन खुद हमें बताएंगे कि आपकी जिन्दगी में क्या हुआ क्योंकि हम जादा बोलते हैं समझाते हैं तो कुछ टॉक्सिक लोग आते हैं जो लंबी चौड़ी पंचायत करके कॉमेंट में चले जाते हैं हमें खायर कोई फर्क नहीं पड़ता आप सब हमारी जान हैं और हम प्रोफेशनली आप सबसे जुड़े नहीं हैं तो हम आपको समझाएंगे लेकिन हम चाहते हैं कि आप बस एक महने तक पहरी रोटी गाई की और आखरी रोटी कुट्टे की रखिए तीन चार रोटी गाई की बनाईए चार रोटी ठीक है चार पांच रोटी गाई की और लास्ट की चार पांच रोटी कुट्टे की रखिए ठीक है बस डेली आप ये करिए एक महिने तक आपके जिन्दगी में वो बड़ा चेंज होगा वो बड़ा परिवर्तन होगा जिसकी आपने उम्मीद भी नहीं की होगी ये इश्वर आपसे कहना चाहते हैं और ये हमारा पर्सनल एक्सपीरियन्स है इसी वज़े से हमें लगता है कि हम आप सबके साथ शेयर करें ठीक है? I hope कि आप समझ के होगे कि इश्वर आपसे क्या कहना चाहते हैं आपको क्या समझाना चाहते हैं जैशी क्रिशना अपने ख्याल रखे, अपने अपनों का ख्याल रखे कौन क्या कहता है इस बारे में मत सोचिए क्योंकि लोगों का काम क्या नहीं होता है और वोपोरी जिंदगी कहेंगे आपको लोगों की नहीं अपनी परभा करनी है अपने खुशों की परभा करनी है और अगर आप इस चैनल पर पहली बार है आपका मन कहता हो आपकी आत्मा कहती हो तो आप इस चैनल को लाइक करके शेयर करके सब्सक्राइब करके हमें मोटिवेट भी कर सकते हैं ठीक है जैशी प्रुष्णा आप सभी के रिदे में बैठे बर्मात्मा को हमारा शादर प्रणाम ओम मनिपद में हम ओम साहिराम